नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टापिक है क्या हम पीर फिड्राल और ट्रांसपर एक ही बार कर सकते हैं क्या सिस्टम इसे आक्टेप्ट करेगा अगर आक्टेप्ट करने के बाद क्लैम अप्रूव होगा या रिजेक्ट आज के इस वीडियो पर लाइव में एक क्लाइंट का आपको करके दिकाने वाला हूँ जिसे देखकर आप खुद अपने मोबाइल पर आसानी से कर सकते हैं तो इस वीडियो को आपरी तक ध्यान से देखे अगर आप नए हैं तो प्लीज थोड़ा सब्सक्राइब बटन पर दबा देना तो सबसे पहले यूएन पोटल ओपेन करते हैं फिर यहां सर्विस नीचल पर चलते हैं आप देख पा रहे हैं कि इनका दो पी एफ अकॉंट है अब इनमें एक में से विड्राव करने वाले हैं अब दूसरे को ट्रांसफर करने वाले हैं अब इन दोनों अकॉंट पर बैलेंस चिक करते हैं आप यहां देख पा रहे हैं कि इन दोनों अकॉंट में बैलेंस है एक में ज्यादा एक में कांग अब जिस पर ज्यादा है उन में से निकालने वाले है फिर वापस UN Portal पर जाके आनलाइन सर्विस को सेलेक करके फिर इस लिस्ट में क्लेंड पर क्लिक करें अब यहां bank account नमबर डालके verify करें फिर proceed पर क्लिक करें अब यहां farm 31 सेलेक करके फिर नीचे pf account को सेलेक करें फिर time successful हो चुका है अब हमें करना है transfer इसके लिए फिर आनलाइन सर्विस को सेलेक करें अब इसमें transfer request को सेलेक करें अब नीचे scroll करके present employer पर टिक करें अब यहां पर अपना पूराना pf number डालके get details पर क्लिक करें अब नीचे get otp पर क्लिक करें अब अपना 6 अंकों का आधार otp ए देख पार है कि बिना किसी error के यहां transfer request successful हो चुका है अब यह इसलिए हुआ है कि जिस account पर मैं advance लगाया वो present account है और जिस account को मैं merge request किया वो old company है और जिस account में से मैं claim लगाया वो amount उसी में रहने वाला है और वापिस उसी account पर 10,000 जमा होने वाला है इसलिए अब अपने तर अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चानल को लाइक आउ सब्सक्राइब करना मत बूलिए मिलते है अगले वीडियो में जैहिन